दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan में आपका स्वागत है। मैं हूँ उर्मिलेश। महाराष्ट्र, लोग कहते हैं कि एक राष्ट्र और दूसरा महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र जो है देश के मध्य में है, लेकिन घटनाएँ जो हैं इस वक्त वहां की जो हो रही हैं वो राष्ट्रीय राजनीति के लिए काफी बड़ी हैं, काफी महत्वपूर्ण हैं और काफी सिरदर्द भी बन सकती हैं। जिस महाविकास अघाड़ी को इस बात का गर्व है कि लगातार बीजेपी की कोशिशों के बावजूद गठबंधन जो कांग्रेस का है, एनसीपी का है और शिवसेना का है, वो टूटा नहीं। सरकार चली गई लेकिन गठबंधन को तोड़ना नामुमकिन रहा। भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता लगे थे कि एनसीपी बाहर आ जाए, शिवसेना ही बाहर आ जाए, लेकिन कोई डिगा नहीं। ऐसे दौर में जब पूरे देश की विपक्षी राजनीति को साधने की केंद्र सरकार यानी भारतीय जनता पार्टी के टॉप नेताओं की जो एक्सरसाइज है उसमें काफी तेजी आई है, तो ऐसे दौर में महाराष्ट्र में फिर गतिविधियाँ बहुत तेज हो गई हैं। और इन गतिविधियों की खबर इसलिए केवल नहीं सामने आई कि पिछले दिनों अजित पवार, जो शरद पवार के भतीजे हैं, उन्होंने 40 विधायकों के साथ यानी एनसीपी के 40 विधायकों के साथ उनके भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने या भारतीय जनता पार्टी के साथ एनसीपी के ही एक गुट के तौर पे गठबंधन करने की खबर सामने आई। वो खबर का खंडन भी हो गया। जिस तरह से खबर का तूफान उठा उसी तरह से तूफान थम गया। स्वयं अजित पवार ने कहा कि ये सब अटकलें हैं, ये मीडिया की अटकलों पर वो नहीं जाते। अभी थर्सडे को यानी गुरुवार को देश के जाने माने बड़े उद्योगपति, काफी जो कंट्रोवर्सीज में आजकल हैं, गौतम अडानी, गौतम अडानी की शरद पवार साहब से मुलाकात हुई। उनके मुंबई स्थित भव्य मकान या भव्य बंगला सिल्वर ओक में अडानी साहब पहुँच गए। सुबह 10 बजे पहुँच गए और 2 घंटे 10 मिनट तक शरद पवार के साथ उनकी मीटिंग चलती रही। और दोस्तों, शरद पवार साहब के साथ प्रफुल्ल पटेल हमेशा साथ ही रहते हैं जब कभी कोई बड़ी मीटिंग होती है, छोटी मीटिंग होती है। लेकिन गुरुवार की अडानी पवार बैठक में प्रफुल्ल पटेल भी नहीं थे, यानी बैठक बहुत खास थी। इस खास बैठक में क्या हुआ यह सिर्फ दीवारें जानती हैं और किसी को नहीं मालूम। और शरद पवार के घर की दीवारें भला क्या किसी को बताएंगी और क्यों बताएंगी? तो शरद पवार और अडानी के अलावा कोई किसी को नहीं मालूम कि उस बैठक में क्या हुआ, लेकिन अनुमान तो लगाया जा सकता है। एक जर्नलिस्ट होने के नाते हमारी जो जानकारी है, और आप सब जानते हैं इस बात को, कि अडानी साहब के मामले में जो हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई उसको पूरी तरह बेमतलब बताने में शरद पवार राजनीतिक नेताओं में, विपक्ष के नेताओं में सबसे पहले अव्वल रहे। आज तक विपक्ष के किसी बड़े नेता ने उस तरह से हिंडनबर्ग रिपोर्ट को खारिज नहीं किया जिस तरह शरद पवार ने किया। यही नहीं, JPC inquiry, joint parliamentary committee से जांच कराने के बारे में भी सिरे से उन्होंने एक तरह से खारिज किया और कहा कि ये कोई ज़रूरी नहीं है, ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में अगर बात है जांच की तो हम क्यों इसमें पड़े, इस तरह की बात भी उन्होंने कही। यही नहीं, उन्होंने अडानी साहब के ही कंट्रोल वाले नए चैनल यानी एनडीटीवी का जो नया कंट्रोल हुआ है उनका, अडानी साहब का प्रबंधन उनका आ गया है, उसमें पहली बार उन्होंने इंटरव्यू भी दिया और उस इंटरव्यू में ये सारी बातें कही। अडानी साहब से उनकी एक मुलाकात और हुई थी कुछ समय पहले, लेकिन जो गुरुवार की बैठक है वो सियासी हलके में काफ़ी चर्चित रहेगी और मैं समझता हूं कि अगले कई दिनों तक इसकी चर्चा जरूर होती रहेगी, महाराष्ट्र में तो खास तौर पे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में शिवसेना के विधायकों के दल बदल को लेकर अगले महीने फैसला आना है और उसी फैसले के स्पेकुलेशन में अजित पवार को लेकर तमाम कंट्रोवर्सी सामने आई थी। सवाल सिर्फ यह नहीं है कि अजित पवार कहां रहेंगे, कहां जाएंगे, सवाल यह भी है कि एनसीपी का क्या होगा। क्या शिवसेना के साथ जो हुआ वैसा ही एनसीपी के साथ होगा? क्योंकि शरद पवार अपने सेकुलर क्रेडेंशियल को लेकर बड़े सेंसिटिव रहते हैं। इसके बावजूद कि बीजेपी के साथ कभी वो टकराव मोल नहीं लेते, किसी भी बीजेपी के बड़े नेता के साथ उनके रिश्ते उतने ही अच्छे हैं जितने किसी भी कांग्रेस के या दूसरी सोशलिस्ट समाजवादी पार्टी के साथ या शिवसेना के साथ होते हैं। सबके साथ उनका संबंध रहता है। राजनीति में वो अगर माना जाए तो देखा जाए तो वो सबके साथ संबंध बरकरार रखने वाले नेता हैं। लेकिन असल सवाल आज का ये है कि क्या अडानी और पवार की मीटिंग का कोई निहितार्थ है?
क्या महाराष्ट्र तक वो सीमित है या केंद्रीय राजनीति तक सीमित है, केंद्रीय राजनीति तक इसकी व्यापकता है? यह बड़ा सवाल है। और दोस्तों, यह सवाल मैं आज इसलिए उठा रहा हूं कि पूरे देश में एक खास ढंग का माहौल बनाने में भारतीय जनता पार्टी लगी हुई है, सरकारी एजेंसियां लगी हुई हैं, सरकार के टॉप लीडर्स लगे हुए हैं। 2024 सिर्फ 2023 की तैयारी नहीं चल रही है जो इलेक्शंस होने हैं, चाहे वो कर्नाटक का इलेक्शन जो जारी है, प्रक्रिया चल रही है, वह हो, राजस्थान का होने वाला है, छत्तीसगढ़ का, मध्य प्रदेश का ये जो इलेक्शन है, सिर्फ वहीं तक मामला नहीं है। मामला है कि 2024 के लिए सारी की सारी कवायद शुरू हो चुकी है। और आज की तारीख में अगर देखा जाए तो मौजूदा भारतीय जनता पार्टी का जो नेतृत्व है, सरकार का जो नेतृत्व है, वो दो तरह की पॉलिसी पर काम कर रहा है। जो विपक्ष के नेता लड़ाकू किस्म के हैं, जो किसी एजेंडे के साथ आरएसएस बीजेपी की सत्ता का मुकाबला कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं, उनको फंसाने में जुटी हुई है सरकार, सरकारी एजेंसियां उनको बुरी तरह फंसाने में जुटी है। आप नाम ले लीजिए राहुल गांधी, सबसे आगे तो राहुल गांधी हैं, बिल्कुल किसी भी तरह से कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं, साफ-साफ बोलने वाले। दूसरे नंबर पर अगर देखा जाए तो जो खतरे में हैं वो अरविंद केजरीवाल भी आ गए हैं, उनके कई मंत्री गिरफ्तार हैं, दो मंत्री तो है ही हैं, deputy chief minister Manish Sisodia रहे और सत्येंद्र जैन, उनसे भी सीबीआई जांच पड़ताल कर चुकी है, पूछताछ कर चुकी है, आगे भी पूछताछ कर सकती है, खतरा उन पर भी मंडरा रहा है। तेजस्वी यादव बिहार के डिप्टी चीफ मिनिस्टर, उनसे भी पूछताछ हो चुकी है, आगे क्या होगा कोई नहीं जानता। के कविता, के चंद्रशेखर राव की पुत्री, चंद्रशेखर राव पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, उनके परिवार के अन्य सदस्यों पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। तो ये वे नेता हैं जो हाल के दिनों में बिल्कुल मुखर रहे हैं और साफ-साफ बोलते रहे हैं। एक जमाने में चंद्रशेखर राव का बीजेपी के साथ काफी बेहतर रिश्ता था, फिर न जाने क्या हुआ कि वो अक्खड़ विपक्षी के रूप में सामने आ गए और अक्खड़ विपक्षी के रूप में जब से सामने आए तब से बरकरार है उनका ये रूप।
तो ऐसे नेताओं को फंसाने में लगी हुई है सरकार, और जो थोड़ा ढीले ढाले हैं, बहुत साफ साफ नहीं बोलते, सरकार की नीतियों का या सरकार में बैठे लोगों का उस तरह से मुखालफत नहीं करते, कम्युनलिज्म के इशू को लेकर, डेमोक्रेसी के सिमटने को लेकर, इंस्टीट्यूशनल जो जो हमारी बॉडीज हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारी बॉडीज हैं, संवैधानिक जो हमारी संस्थाएँ हैं, इनके ख़त्म किए जाने पर जो आम तौर पे कम बोला करते हैं या नहीं बोला करते हैं, ऐसे विपक्षी नेताओं को पटाने में लगी है सरकार। यानी कुछ को फंसाने में, कुछ को पटाने में। और यही वजह है कि महाराष्ट्र में शिवसेना के साथ तो मुठभेड़ हो गई, क्योंकि उद्धव ठाकरे किसी तरह से कंप्रोमाइज के मूड में नहीं थे, लेकिन शरद पवार को चुन लिया, जिनको समझा जा रहा था कि वो महाविकास अघाड़ी के गॉडफादर हैं, उन्हीं को चुन लिया भारतीय जनता पार्टी ने कि रास्ता वहीं से निकलता है, क्योंकि अजित पवार कोई फैसला कर लें, महाराष्ट्र की सियासत को जानने वाले तो यही कहते हैं कि कोई भी फैसला अजित पवार अपने बल पर नहीं करते, अपने से नहीं करते, अपने चचा जान से पूछ कर करते हैं, उनको कन्विंस करके करते हैं या शरद पवार की इच्छा के अनुसार करते हैं। तो ये तो बात हुई पटाने की कि निश्चित रूप से पवार फैमिली और एनसीपी को पटाने की कोशिश चल रही है। वह किस तरह होगी, आधा होगी कि पूरा होगी, एक गुट होगा कि नहीं होगा, या अंत तक महाविकास अघाड़ी में एनसीपी बनी रहेगी, अभी कहना बिल्कुल मुश्किल है। लेकिन कई ऐसे राजनीतिक दल हैं विपक्ष के जिनको पटाने में लगी हुई है बीजेपी। उसमें एक जेडीएस भी है, जनता दल एस, यानी देवगौड़ा साहब, पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा की पार्टी। कर्नाटक के चुनाव में अभी भी भारतीय जनता पार्टी को यह अंदेशा है कि शायद उसको भले बहुमत न मिले, लेकिन अगर जनता दल एस को सीटें ज्यादा आ जाती हैं तो जुगाड़ करके सरकार बनाने में वो चूकेंगे नहीं। तो जेडीएस पर भी नजर है। जिनको पटाने में लगी है सरकार या भारतीय जनता पार्टी, उनकी संख्या भी कुछ कम नहीं है। वो आंध्र प्रदेश में भी हैं ऐसे लोग, ऐसे लोग आपके गोवा में भी हैं, ऐसे लोग उत्तर प्रदेश में हैं और यकीनन बिहार में भी हैं। उत्तर प्रदेश में तो पटाने में जिन पार्टियों को ज्यादा मेहनत नहीं होती है, वो पहले से तैयार रहती हैं कि केंद्र की तरफ से कोई इशारा हो और वो मदद में तत्काल खड़ी हो जाती हैं। तो ये जो पटाने और फंसाने का पूरा का पूरा खेल है भारतीय जनता पार्टी सरकार का, वो मैं समझता हूं कि 2024 से पहले वो बहुत खुलकर नजर आएगा दोस्तों। इसीलिए मैंने आज महाराष्ट्र के इस प्रसंग की खास तौर पे चर्चा की। और दोस्तों, इस सप्ताह की हमारी जो दूसरी जो महत्वपूर्ण टिप्पणी है वो एक ऐसी खबर पर है जो गुजरात से जुड़ी हुई है, और ये है नरोदा गांव। नरोदा गांव में 2002 में 11 लोग मारे गए थे, जिसमें कि 12 साल की एक लड़की भी थी। जी हां, दंगे की बात कर रहा हूं, गुजरात के कुख्यात दंगे की। और उसमें केस चल रहा था। ये केस सोचिए कितने वर्षों से चला आ रहा था। अब वह उस केस का फैसला हो गया 21 साल के बाद। फैसला जो आया है वो फैसला जो बृहस्पतिवार को आया है, उसमें सभी 67 लोग निर्दोष छोड़ दिए गए। अब सवाल उठता है कि जो 11 लोग मारे गए उनको किसने मारा? क्या वो अज्ञात लोगों द्वारा मारे गए? वो यूं ही मर गए? अब ये तो अदालत ही बताएगी या कोई न्याय के बड़े-बड़े जो विशेषज्ञ होते हैं वो बताएंगे। लेकिन जो छोड़े गए 67 लोग हैं उनमें दो बेहद बेहद उल्लेखनीय लोग हैं। माया कोडनानी जी, जो भारतीय जनता पार्टी की तत्कालीन सरकार में मंत्री थीं, बाद में भी महत्वपूर्ण पद पर रहीं। माया कोडनानी के अलावा बाबू बजरंगी, नाम से ही नाम से ही वो काफी देश में उल्लेखनीय है। अलग-अलग जगहों पर उनकी जो भूमिका है उसके बारे में अनेक दहशत पैदा करने वाली कहानियां सामने आ चुकी हैं। स्वयं उन्होंने रिकॉर्डेड इंटरव्यू में, अब पता नहीं वो इंटरव्यू उनकी जानकारी में हुआ या उनको गए बताए बगैर हुआ, लेकिन वीडियो में भी बात आ चुकी है, उन्होंने कबूल किया कुछ जगहों पर कि हाँ उन्होंने भी हत्याएं की कम्युनल राइट्स के दौरान। और वो बाबू बजरंगी भी इस मामले में बाइज्जत रिहा हो चुके हैं, बाइज्जत रिहा हो चुके हैं। तो ये जो दूसरी जो हमारी आज की खबर है जिस पर हम टिप्पणी इस सप्ताह करना चाहते हैं, वो एक दहशत पैदा पैदा करने वाली कि क्या हमारे न्यायतंत्र में आखिर वो क्या चीज है कि जनता में भी न्याय को लेकर एक सवाल पैदा हो रहा है, एक संशय पैदा हो रहा है, लोगों की आस्था हिल रही है। तो दोस्तों, ये इन दो कथाओं के साथ NewsManthan में इस बार इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।